नमस्कार, Jeevan Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूं आचार्य आशुतोष और आज मैं चर्चा करता हूं यूरिन में, पेशाब में जलन की। अभी जो ग्रीष्म ऋतु है, इस गर्मी के दिनों में यह समस्या सबसे ज्यादा आती है। पेशाब में जलन, पीलापन, रुक रुक करके पेशाब आना, कम आना। पानी हम पीते तो ज़्यादा है लेकिन पेशाब आता ही नहीं है, तो आखिरकार वह पानी जाता कहाँ है? तो गर्मी इतनी है, इसके लिए आपको ज़रूरत है पानी ज़्यादा पीने की, ज़रूरत है अलर्ट रहने की, सजग रहने की, सतर्क रहने की और कुछ निर्देश जिनको फॉलो करने की। यदि आप इसे अपने जीवन में लागू कर लेते हैं तो आपको कभी भी यह समस्या होगी ही नहीं, और है तो ठीक हो जाएगी। इसके लिए सर्वोत्तम जो संसाधन है वह है जल। जल के सेवन को बढ़ा दें और जल को जैसे पानी पीते हैं तो पिए नहीं, उसे खाएं। धीरे धीरे एक एक सिप करके आराम आराम से पानी को लें। थोड़ा सा नींबू का सेवन आप कर सकते हैं। नींबू का सेवन आपके किडनी को सशक्त बनाता है, आपके लीवर को सशक्त बनाता है। जो टॉक्सिन्स है वह उसे बाहर की ओर निकालता है, डिटॉक्सिफाई करता है यह नींबू। चूंकि यह साइट्रस होने के कारण जो विजातीय द्रव्य है उसे जल्दी ही बाहर निकाल देता है। और गर्मी के दिनों में पेशाब में जलन, कम आना, रुक रुक के आना और पीलापन, यह सब सिमिलर है। सिर्फ इसके लिए आपको ज़रूरत है पानी ज़्यादा पीने की, कम भोजन की, चबा चबा कर खाने की, और तुलसी का सेवन आप शुरू कर दें। जो भी आप पानी पिएं उसमें तुलसी का दो बूंद तुलसी का रस डाल के फिर उस पानी का सेवन करते जाएं, या नींबू का सेवन करें। पुदीना, हरा पुदीना भी बहुत लाभकारी, गुणकारी है। पुदीने का रस एक चम्मच और एक चम्मच शहद रोज दिन प्रातःकाल खाली पेट यदि आप लेते हैं, तीन दिन के भीतर ही आपकी समस्या जड़ से मिट जाती है, पेशाब का जलन खत्म हो जाता है। दूसरा इसका एक छोटा सा और टिप्स बतला रहा हूं।
आम को, कच्चे आम को आग पर पका लें और उसके गूदे को निकाल करके उसे पानी में फेंट लें, मिला लें और उसमें मिश्री डाल लें। मिश्री डाल करके और उसको एक लीटर बना करके रखें और उसे लगातार दिन भर पीते रहें। यह एक ऐसी औषधि है, यह जो सीजनल फ्रूट्स हैं, जो आम है, और आम में भी खास करके कच्चे आम, कच्चे आम का जो औषधीय गुण है वह बहुत तीव्र प्रभावशाली औषधि है। इसका आप सेवन करें। एक बार फिर से इसे सुनें। कच्चे आम को लेकर आग पर इसे पकाएं, फिर उसके छिलका उतार करके गुदा को पानी में फेंट लें, एक लीटर जल में थोड़ा मिश्री मिला लें ताकि वह स्वाद में मीठा हो जाए। और यह बहुत ही शीतलता प्रदान करने वाला है, जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को, यूरिनरी ब्लैडर को क्लीन करता है। उसमें जो टॉक्सिन्स है उसे यह डिटॉक्सीफाई करके आपको निरोगी काया प्रदान करता है। प्रातःकालीन सैर बहुत जरूरी है। इसमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप पानी पी करके, उषा पान करके आप सैर करते हैं, मॉर्निंग वॉक करते हैं, उतनी ही जल्दी आपकी यह समस्या, पेशाब में जलन की समस्या, कम आने की समस्या, रुक रुक करके आने की समस्या, पीलेपन की समस्या, यह आपको मुक्ति दिला देता है। जल का आपको रोज दिन सेवन करना है ज़्यादा से ज़्यादा, नींबू का, तुलसी का और कच्चे आम का और पुदीने का रस, कोई भी इन तीनों में से, चारों में से कोई भी एक की सेवन आप शुरू कर लें और इसका लाभ लें, औरों को भी इसका लाभ दें। आज के लिए बस इतना ही। यह प्रोग्राम आपको कैसा लगा, आप हमें मेल करें, पत्र लिखें या फ़ोन कॉल कर सकते हैं। Jeevan Mantra चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि इसका ज्ञान और लोगों तक पहुंच सके।